हेलो स्टुडेंट्स वेलकम्टू आउर ओनलाइन ग्लासेस माइसेलफ शिवी दिख्ची टूड़ आएम गूइंग टूटीच्व मैथमेटिक्स ऑफ एक्सरसाइज फाइफ ए आज हम चप्टर फाइफ पर स्टार्ट करें एक्स्पोनेंट तो पहले हम कुछ बेसिक चीजो इसको क्या बोलते हैं एक्सपोनेंट या पावर इसको पावर भी बोल सकते हो और एक्सपोनेंट भी बोल सकते हो ठीक है नो और निचवाले को बेस बोलते हैं जैसे एक्स रेस्टू पावर वाई इसको क्या पढ़ते है एक्स रेस्टू पावर वाई तिया पे एक्स बेस आपको पता है rational number को q से denote करते हैं ठीक है नो rational number के groups को किसे denote करते है q से और यह rational numbers को p से तो देखिएगा for any rational number a by b and positive integers m and n v है मतलब डिया है कि आपको कोई rational number a और a by b है और जो positive integers m और n उनके लिए सा formula है यानि कि आपको exponent m लेना यहां पर ठीक है तो दिया a by b into a by b पर power m इस पर power n है it means अगर कोई do quantity multiply में हो क्या हो multiply में उनका base same हो तो power को add कर देते हैं यानि x power a into x power b हो देखिए multiply में है इन दोनों का base same है power different है to normally your power को क्या कर देंगे add कर देने b相 boleh और power a plus b हो जाएगी जैसे हम दिखिए base क्या a by b यहां भी base क्या a by b यानि दोनों with से हमें power different है और है दोनों किसमे multiply में तो power को मैं क्या कर देंगे add कर देंगे based लिक लिएंगे एक एक और एक और JUST one पावर को एड़ कर देते हैं बस यहीं होता है ठीक है नो अच्छा सेकेंड देखते हैं मतलब मुल्टिप्लाइट अब आएगा डिवाइट का अब किस कहाएगा डिवाइट के नहां पे एम ग्रेटर हो नहीं पहले वाली ग्रेटर होना था यह तो डिवाइट में अगर बेस से में पावर डिफ्रेंट देपावर को एड़ करते हैं और डिवाइट में बेस से में पावर डिफ्रेंट देपावर को सब्ट्रेक्ट करते हैं फिर देखते हैं आपको यहां पर एबाई बी अब यहां पर एम लेस है एम छोटा है तब इसके लिए देखिए अलग कंडि बाई B पर पावर M उस पर पावर N हो तो A by B पर पावर M into N multiply कर लेते हैं सीधे ठीक है नो तेस्ट अब फर्मलाप को याद कर लेना है पहले बाई B पर पावर M minus N हो तो फर्मलाप रिजल्ट आता है B by A पावर N यानि अगर 1 by 6 मालिज आपको 4 by 6 पर पावर कोई दिया है minus 1 तो 6 by 4 पर पावर 1 हो जाएगा उल्टा कर लेते हैं ठीक है नो यानि A by B पर पावर M minus N है तो B by A पावर N हो जाएगा ठीक है नो सीधे A by B पर पावर M minus N है तो B by A पावर N हो जाएगा आपको याद कर लेना है और A by B किसी भी डिजिट पे अगर पावर 0 हो तो रिजल्ट 1 आता है 100 पर पावर 0 है तो रिजल्ट क्या होगा 1 यानि X पर पावर 0 is equal to 1 ठीक है नो और A by B पर पावर M minus 1 का रिजल्ट B by A होता है य I teach of the following in power notation इसको में power notation में लिखना है देखिए 5 by 7 into 5 by 7 into 5 by 7 into 5 by 7 into 5 by 7 any 5 कितने times आया देखिए 1,2,3,4 times तो 5 by 7 भी 4 time है 7 per power 4 इसको बोलत है power notation ठीक है नो 5 by 7 per power 4 इसमें देखिए minus 4 minus 4 minus 4 minus 4 minus 4 3 3 3 3 3 5 times हा है तो minus 4 by 3 पर पावर क्या कर देंगे 5 तो इस तरीके साब सबको बना सकते हैं इसको देखिए 1,2,3,4,5 यानि minus 8 पर पावर 5 ठीक है नो इसको भी करना है तो आपको square root निकालना सिखाया है उमें जैसे दिया आपको 25 by 36 इसको बिद्धा 5 इंटो 5 होता है और 36 6 इंटो 6 यानि हो जाएगा 5 by 6 का square ठीक है नो इस तरह से बंगते हैं जैसे कि आपको दिया है माइनस 27 by 64 माइनस 27 by 64 त्याहा पर दिकी 27 किसका 3 का cube है और 4 का cube 64 है तो 3 माइनस 3 by 4 पावर क्यूब हो जागा ठीक है नो तीन तरीके साब इन questions को solve कर सकते हो ऐसा कोई भी question नहीं है जो इसमें tough हो अब माइनस 1 by 128 है इसको कर लीजिए आप मैनस 1 by 128 को में किता इसाइड हो जागा टू इंटू तू तू नौ 32 यहानि 1234567 डू रेस्टु पावर और अब 7 कर देंगे तो बास है कि 2 तू जा 4 4 तू जा एट एट टू जा 16 16 तू जा 32 तू जा př olduğ 1967 121 तो वन बाइट्व रिस्ट पाहूर 7 ऐसे हम बना सकते हैं एक्स्प्रेस ड़ों अपतब फुलों करता है अब n है श्रक e school असिस्कोब लूर्य टुबॉघ रान ऑप 1 लाइक तोू गोड़ sei गया थीक आप इस तरीकेसा ये बहुत ही एजंता चौथा देखते हैं एक्सप्रेश चीट फूलें कि रेस्टनल नंबर बदलना आपको मैं अभी फॉर्मुला बता है कि 4 रेस्ट पाउर माइनस 1 क्या हो जाएगा 1 भाई 4 एक क्या हो जाएगा जैसे कि 3 by 8 पाउर 4 रेसिप्रोकल को चाहिए तो रेसिप्रोकल लूटा कर देते हैं 8 by 3 पाउर 4 रेसिप्रोकल का मतलों फाइंगा मामानस 5 वहीं इसे पाउर 11 लुकिन proxy माहित ऐका चेर्चा वाहिए बाउस पाउर 11 उस तरीका सब बनाएंगी ठीक है हिए भी आप सभी questions को बनाओ 8 पर पाई 0 अभी बता है कि 1 पर पार 0 वन होता है एक पर पार 0 क्या हो जाएगा 1 एक हो जाएगा 4 प्लस 5 प्लस 1 तिस तरीका साब सब को बना सकते हो ठीक है लिख लिए ठीक है नो आपको यह 4 टाइमस लिख लेना है और फिर 1 by 5 को 2 टाइमस इसको simplify कर लिए अगर कुछ कट रहा है तो कट कीजिए नहीं तो बस यह answer हो गया देखिए यहाँ पर ठीक है नो इसको solve कर लो आज एक answer 3 times लिखके इन तरीके सा आप इनको solve कर लिजिए टेन आप कोशिस करना अगर बन गया तो ठीक है अधर्वाइस आप कमेंट कर देना मैं आपको बता दूँगा और question no.11 से हम next video में discuss करेंगे okay and one matter having said that really if you have any doubt then please ask me without any agitation I am always with you okay thank you